नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सुजस सारांश की इस क्लास में। इस क्लास में हम पढ़ते हैं राजस्थान का करंट अफेयर्स, जिसका आधार होता है राजस्थान सरकार की सुजस पत्रिका। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। सबसे पहली जानकारी, बिड़ला सभागार में विभिन्न योजनाओं का शुभारंभ, लोकार्पण एवं शिलान्यास समारोह। कई योजनाएं यहाँ शुरू की गई, उनमें से सबसे प्रमुख एक योजना है जिसका नाम है मां वाउचर योजना। क्या है योजना, इसको डिटेल में जानेंगे। साथ ही एक अगला कार्यक्रम यहाँ से शुरू किया गया जिसका नाम है स्वच्छता ही सेवा अभियान, और ये वर्ष दो हज़ार चौबीस के लिए शुरू किया गया है। कुछ कार्यक्रमों में लोकार्पण और शिलान्यास किया गया मुख्यमंत्री द्वारा, जैसे कि कुसुम कंपोनेंट कुसुम कंपोनेंट सी योजना के तहत पाँच हज़ार दो सौ चौवन करोड़ रुपए की लागत से एक हज़ार पाँच सौ मेगावाट क्षमता से अधिक की छह सौ आठ परियोजनाएं इसमें शामिल है। कुसुम योजना के तहत कुछ नए कंपोनेंट यूज किए गए, लॉन्च किए गए हैं। इसके बाद आगे देखते हैं प्रधानमंत्री से मिली सामाजिक सरोकारों की प्रेरणा, यानी कि अलग अलग जो विभाग हैं प्रधानमंत्री से मिलकर, साथ ही मुख्यमंत्री ने कुछ नए काम शुरू किए हैं उनके बारे में जानकारी दी गई। मुख्यमंत्री ने श्रमदान से की स्वच्छता ही सेवा पखवाड़े की शुरुआत। ये पखवाड़ा शुरू हुआ है अभी सत्रह सितंबर से और जो चलेगा दो अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक। यह जानकारी दी गई है सफाई मित्र स्वच्छता के पहरी, जो स्वच्छता ही सेवा अभियान है उसमें सफाई कर्मचारियों को सफाई मित्र कहा जाता है, जिसमें राज्य सरकार जिसमें केंद्र सरकार उनके लिए बहुत सारी चीज़ें या सुविधाएं देती है, जैसे कि उनका बीमा कराना, उनको आधुनिक कुछ पीपी किट वगैरह प्रदान करना, ताकि सफाई कर्मी को सफाई कार्य करते हुए बीमारियों से बचाया जा सके। गोविंद देव जी मंदिर में तुलसी पौधे वितरित किए गए। विकसित राजस्थान को मूर्त रूप देने के लिए कृत संकल्प, ऐसा मुख्यमंत्री ने कहा। कुछ सामान्य जानकारियां थी है। भारत की राष्ट्रपति का राजस्थान दौरा रहा। ये मालवीय राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि एम एन I T के दीक्षांत समारोह में शामिल हुई। इनके साथ साथ राजस्थान के राज्यपाल और मुख्यमंत्री भी इस कार्यक्रम में शामिल हुए। राज्य सरकार शीघ्र ही नई युवा नीति लेकर आएगी, मुख्यमंत्री ने ऐसा कहा है। अगली जानकारी rising Rajasthan global investment summit से संबंधित है, जिसमें अब दुबई में एक अंतर्राष्ट्रीय इन्वेस्टमेंट रोड शो का आयोजन किया जाएगा। इसके बाद है मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना यानी मां योजना, जिसका दायरा अब बढ़ाया जाएगा। फिर हम देखेंगे हमारा इंडेक्स। चार मुख्य जानकारियां निकल के आती हैं। सबसे पहली जानकारी मां वाउचर योजना, दूसरी है नमस्ते योजना। ये जो स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा शुरू किया गया है वहीं इसकी भी जानकारी थी, नमस्ते योजना, स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा, इसको जानेंगे, और rising Rajasthan global investment summit दो हज़ार चौबीस इसको देखेंगे।
शुरुआत करते हैं मां वाउचर योजना से, जिसका पूरा नाम है मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य, यानी कि एम ए ए, मां वाउचर योजना क्या है और कब से शुरू हुई? इसका शुभारंभ अब आधिकारिक रूप से राजस्थान में सत्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस को हुआ। मुख्यमंत्री राजस्थान के श्री भजनलाल शर्मा ने जयपुर के बिड़ला ऑडिटोरियम में कार्यक्रम की शुरुआत की और सांकेतिक रूप से शुरुआत में दो महिलाओं को, दो गर्भवती महिलाओं को सोनोग्राफी जांच का फ्री कूपन देकर इस योजना का उन्होंने शुभारंभ किया। योजना के तहत दरअसल महिलाओं को, जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको जो निःशुल्क जांच इसमें की जाती है, उसमें खासतौर से सोनोग्राफी की जो जांच है वो निःशुल्क उपलब्ध कराई जाएगी। इसके तहत प्रदेश के एक हज़ार एक सौ इकसठ निजी पंजीकृत जो सोनोग्राफी केंद्र है वहां महिलाओं के लिए निःशुल्क सोनोग्राफी सुविधा उपलब्ध होगी। राज्य सरकार इस पर प्रतिवर्ष दस करोड़ रुपए खर्च करेगी। अगली योजना है नमस्ते योजना, जिसका पूरा नाम है national action for mechanised sanitation ecosystem, यानी कि नमस्ते योजना शुरू हुई वर्ष दो हज़ार बाईस में। योजना का संचालन केंद्र सरकार के दो विभागों द्वारा किया जाता है। एक है आवासन और शहरी मामलों का मंत्रालय और दूसरा है सामाजिक न्याय तथा अधिकारिता मंत्रालय। योजना सफाई कर्मचारियों के लिए शुरू की गई है, जिसका मुख्य उद्देश्य ये है कि स्वच्छता संबंधी काम करते समय सफाई कर्मचारियों की कई बार मौत हो जाती है। सीवर टैंक साफ करते हुए या गटर साफ करते हुए कई बार उस होल में उतरने पर, गटर के होल में उतरने पर इनकी मौतें हो जाती हैं और उद्देश्य ये है इन मौतों को शून्य करना। इसके द्वारा कुशल श्रमिक, यानी ये तय किया गया है स्वच्छता के सभी काम कुशल श्रमिकों के द्वारा किए जाएं। योजना में क्या होगा? सफाई कर्मचारियों को इसमें सफाई मित्र कहा गया है, उनकी सुरक्षा एवं स्वास्थ्य के लिए सारे काम किए जाएंगे। राज्य सरकार द्वारा स्वास्थ्य जांच और साथ साथ बीमा कवरेज भी उनको प्रदान किया जाएगा। साथ ही पी पी ई किट जैसे अन्य सुरक्षा उपकरण भी दिए जाएंगे। अभी अभी यानी सत्रह सितंबर को ही राजस्थान के मुख्यमंत्री ने राजस्थान में स्वच्छता ही सेवा अभियान दो हज़ार चौबीस का शुभारंभ किया और इसी दिन से स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा भी शुरू हुआ, जो कि दो अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक संचालित रहेगा। क्या होगा इस दिन, यानी इस पखवाड़े में क्या होगा? तो पखवाड़े के दौरान पूरे पंद्रह दिन जनभागी द्वारा भागीदारी द्वारा श्रमदान के माध्यम से सफाई के काम किए जाएंगे, गांव और शहरों को साफ किया जाएगा। इसका शुभारंभ जयपुर में मुख्यमंत्री ने श्रमदान करके किया। अगली जानकारी है global Rajasthan rising Rajasthan global investment summit. इसके तहत अभी सत्रह से लेकर उन्नीस सितंबर दो हज़ार चौबीस के बीच में यू ए ई और कतर में अंतर्राष्ट्रीय इन्वेस्टर्स रोड शो और मीट का आयोजन, इन्वेस्टर मीट का आयोजन किया जाएगा। राइजिंग राजस्थान इन्वेस्टमेंट समिट जो है ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट, ये इसका मुख्य आयोजन शुरू होने वाला है नौ नौ दिसंबर को, जो चलेगा ग्यारह दिसंबर तक, यानी ये तीन दिन का कार्यक्रम है, नौ से ग्यारह दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक चलेगा। आयोजन स्थल है जयपुर। इसके आयोजकों में राजस्थान सरकार का उद्योग एवं वाणिज्य विभाग, ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टमेंट प्रमोशन यानी बी I P और रीको, इन तीनों संस्थानों के द्वारा संयुक्त रूप से इसका आयोजन किया जा रहा है, जिसका नोडल विभाग है बी I P यानी कि ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टमेंट प्रमोशन। इस कार्यक्रम का उद्देश्य है राजस्थान में ज़्यादा से ज़्यादा निवेश आकृष्ट करना। आज का अभ्यास प्रश्न, नमस्ते योजना के अंतर्गत लक्षित वर्ग निम्नलिखित में से कौन सा है? आपके ऑप्शन है वरिष्ठ नागरिक, सफाई कर्मचारी, एकल नारी या फिर बी पी एल परिवार। क्या होगा इसका सही उत्तर, ये आप बताएं कमेंट्स में। आप मिलते हैं कल अगली न्यूज के साथ अगली क्लास में। धन्यवाद।